Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों सबसे पहले बताओ यार, कैसे हो आप सभी लोग? यार कमेंट करके बताओ यार, बहुत दिन हो गए आपसे बातें किए हुए। और जैसा कि आप जानते हो काफी दिनों से तबीयत खराब था, लेकिन ऑलमोस्ट अभी रिकवर हो चुका हूं और आप लोग के लिए वीडियोस बनाना फिर से स्टार्ट कर दिया है मैंने, और आप लोग को वीडियोस कंटिन्यूस मिल रहे होंगे। तो आपको एक चीज बता दूं यार, इलेवेंथ मैथ्स का जो पार्ट टू यानी, जो पहला चैप्टर कॉम्प्लेक्स नंबर चल रहा था बहुत दिनों से, वो कंप्लीट हो चुका है। तो मैथ्स वन का एक चैप्टर, मैथ्स टू का भी एक चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, बायो के तो दो चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके थे, फिजिक्स के भी लगभग दो चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। और आज अगेन मैं बायो के लिए लेकर आ गया हूं आपके लिए एक और बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत करने। तो हम लोग पढ़ने वाले हैं आज इलेवेंथ स्टैंडर्ड के बायोलॉजी का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है Kingdom Plantae. यार one of the most beautiful chapter, जो लोग को भी बॉटनी में इंटरेस्ट है, बॉटनी मतलब प्लांट्स के पार्ट में इंटरेस्ट है, तो आपको आज मजा आने वाला है बहुत ज्यादा। ठीक है, तो Kingdom Plantae का लेक्चर नंबर वन है आज। देखो हमारा जो पढ़ाने का तरीका वो ऐसे ही है, हम छोटे छोटे वीडियोस बनाते हैं ताकि यार आप लोग का रोज कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ाई हो सके। तो आज का वीडियो भी अगेन एक छोटा सा वीडियो है, लेकिन बहुत इफेक्टिव वीडियो है, क्योंकि इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन प्लस इस चैप्टर के अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं वो हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि ये जो चैप्टर है जिसका नाम है Kingdom Plantae, इसकी शुरुआत ऑलरेडी हमने की थी चैप्टर नंबर टू में। अगर आपको याद आ रहा होगा, जो हमारा चैप्टर नंबर टू था बहुत बेहतरीन चैप्टर था। ठीक है, उसमें क्लासिफिकेशन हमने पढ़ा था, आपको याद होगा क्लासिफिकेशन हमने पढ़ा था, उसमें हमने किंगडम मोनेरा पढ़ा था, किंगडम प्रोटिस्टा पढ़ा था, किंगडम फंगस पढ़ा था, ठीक है ना। उसके अलावा हमने Kingdom Plantae और किंगडम एनिमल भी पढ़ा था। लेकिन Kingdom Plantae में हम जब आपको पढ़ा रहे थे उसमें एक चीज बोला गया था कि भैया उतना सा ही एक्सप्लेनेशन था उसमें, उस चैप्टर में, लेकिन क्यों उसमें उतना ही सही था, क्योंकि उसके लिए ना Kingdom Plantae के लिए ना अलग से एक चैप्टर लोग ने बना के रखा हुआ है। तो यार आप लोग को ये चैप्टर पढ़ना है अलग से, मतलब पूरा का पूरा एंटायर प्लांट्स के बारे में पढ़ना है। और ये तो इलेवेंथ में पढ़ रहे हो, ट्वेल्थ में जाओगे तो और मजेदार होगा, लेकिन इलेवेंथ में बेसिक कॉन्सेप्ट जो है ये समझ के ले लो। एंड किंगडम एनिमलिया भी एक और चैप्टर है जो कि अगला चैप्टर होगा, वो भी हम लोग पढ़ाएंगे, टेंशन मत लेना, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ने में मजा आएगा दोस्तों, तो टेंशन मत लेना, बिल्कुल बिंदास तरीके से पढ़ेंगे, बायोलॉजी मजेदार होगा। चलो शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले जो प्लांट होते हैं ना, इसके क्लासिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो अब तक हमने जो भी प्लांट्स के बारे में पढ़ा था, बहुत सारे अलग अलग टाइप के क्लासिफिकेशन देखे हमने, ठीक है ना, लोअर प्लांट्स, हायर प्लांट्स, ये ट्वेल्थ में जाओगे तो और लोअर एंड हायर प्लांट्स करके एक चैप्टर भी आएगा आपको। लेकिन यहां पे इस चैप्टर के अंदर हम लोग को जो क्लासिफिकेशन पढ़ना है, इट इज बेस्ड ऑन, किसके ऊपर बेस है, that is the presence and absence of the seeds, यानी कि उस प्लांट्स के अंदर सीड्स है या नहीं है उसके ऊपर डिपेंड करता है। उसके अलावा जो प्लांट का बॉडी टाइप है कि किस प्रकार का वो प्लांट है, किस प्रकार का उसका बॉडी स्ट्रक्चर है, बॉडी टाइप कौन सा है, उसके बारे में हम लोग को स्टडी करना है इस चैप्टर के अंदर। एंड साथ में जो वैस्कुलर टिश्यू होते हैं ना, प्लांट के टिश्यूज होते हैं, जाइलम हो गया, फ्लोएम हो गया, और भी बहुत सारे होते हैं ना यार, ये सभी चीज पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर।
ठीक है। तो बिल्कुल चिंता मत करना, बहुत अच्छे तरीके से चैप्टर के अंदर हम लोग आपको चीजें बताएंगे। तो ये था हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन कि चैप्टर किस बारे में है, क्या-क्या पढ़ना है। और एक चीज शुरुआत करने से पहले बोलना चाहूंगा, हमेशा बोलता हूं, that is follow me on Instagram, क्योंकि यार आप लोग अगर कनेक्टेड रहोगे इंस्टाग्राम पे तो आप लोग को पता चलता रहेगा कि हमारे JR Tutorials में क्या-क्या हो रहा है, मेरे लाइफ में क्या-क्या हो रहा है। जैसे बीच में मेरा तबियत खराब था तो मैंने वहां पे इन्फॉर्म कर दिया था इंस्टा पे, मैं बीच बीच में लाइव सेशन करता हूँ और आप लोग से फेस टू फेस बातें करता हूँ। कल के दिन मैंने एक इंस्टाग्राम पे लाइव किया था, बहुत सारे बच्चे हमसे जुड़े और बात कर पाए। तो ऐसे बीच बीच में हफ्ते में मैं आता हूं और लाइव सेशन करता हूं इंस्टाग्राम पे, तो आप मुझसे जुड़े रहना, इसके लिए फॉलो करके रख लो अभी से ही। और साथ में हमारा टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना, वहां पे बहुत सारे फ्री में कंटेंट्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, that is Kingdom Plantae. ये देखो ध्यान से, इस क्लासिफिकेशन को अच्छे तरीके से समझना। ये जो आपको दिख रहा है Kingdom Plantae, तो Kingdom Plantae का जनरली दो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है, depending upon their structure of plants, depending upon their vascular tissue and also depending upon their seeds. तो ये दो प्लांट्स के दो हिस्से कौन से हैं, तो आपको हमेशा याद रखना है कि plants are divided in two main parts. That is first one is cryptogams. दिख रहा है आपको, the first one is cryptogams. ये आपने सिक्स नहीं नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा, आपको याद होगा एक चैप्टर था क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स, उसमें मेन क्लासिफिकेशन आपको बताया था क्रिप्टोग्राम्स, फैनरोग्राम्स। फिर क्रिप्टोग्राम्स के अंदर आपने पढ़ा होगा थैलोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ब्रायोफाइटा। फिर आपने जो फैनरोग्राम्स है उसके अंदर पढ़ा होगा जो आपका एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म्स, ये सब आपने पढ़ा होगा। ये नाइन्थ स्टैंडर्ड में एक चैप्टर था बहुत बेहतरीन, ये मैंने ही पढ़ाया हुआ है दोस्तों, जाके देखो अभी भी नाइन्थ स्टैंडर्ड के वीडियो तो आपको पता चल जाएगा। तो सेम उसी प्रकार यही है पूरा चैप्टर में, लेकिन उस क्लासिफिकेशन के अंदर भी हम लोग घुसने वाले हैं, उस क्लासिफिकेशन के अंदर और क्लासिफिकेशन है वो भी हम लोग घुसने वाले हैं, तो ध्यान से पढ़ेंगे हम लोग। तो सबसे पहले मैंने बोला कि Kingdom Plantae दो हिस्सों में डिवाइडेड है, एक है आपका क्रिप्टोगैम और दूसरा जो है फैनेरोग्राम। अब इन दोनों को समझो सबसे पहले, ये हमारा सबसे दो मेन चीज है ना, उसके अंदर अंदर तो जाना ही है हम लोग को, लेक्चर बाय लेक्चर जैसे आएंगे इस चैप्टर के और अंदर अंदर तो जाना ही है, तो टेंशन की तो बात ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अब यहां पे मैं आपको बताऊं कि जो क्रिप्टोगैम है, क्रिप्टोगैम या फिर फैनेरोग्राम है, तो फैनेरोग्राम से मैं शुरुआत करूं सबसे पहले। तो फैनेरोग्राम को बोला जाता है दोस्तों commonly called as the seed producing plant. जैसे मैंने बोला था कि क्लासिफिकेशन किसके ऊपर बेस है, कि सीड है या नहीं है, टाइप्स ऑफ प्लांट क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, है या फिर नहीं है, या फिर उसका वैस्कुलर टिश्यू में कौन प्रेजेंट है कौन एब्सेंट है, उस हिसाब से। तो ये जो फैनेरोगैम्स के जो कैटेगरी के जो प्लांट्स होते हैं ना, ये क्या होते हैं, they are called as the seed producing plant. क्या बोलते हैं दोस्तों उसको, सीड प्रोड्यूसिंग प्लांट बोलते हैं। क्यों? क्योंकि भैया इन प्लांट्स के अंदर जो भी प्लांट्स होंगे फैनेरोगैम्स के अंदर सभी में सीड होगा। तो अब आप इमेजिन कर लो, अब आप इमेजिन करो, आपने जितने भी प्लांट्स देखे हैं, जितने भी फ्रूट्स खाए हैं, जिसमें भी सीड आपने देखा है, वो सब के सब कौन होंगे, फैनेरोगैम्स होंगे। वो सब के सब कौन होंगे, फैनेरोगैम्स होंगे। और क्या बोलता है कि अगर कोई प्लांट सीड प्रोड्यूस कर रहा है, मतलब समझ जाना कि they produce the special reproductive structure that are visible, यानी कि कहीं ना कहीं इनके अंदर एक स्पेशल स्ट्रक्चर विजिबल होता है जिसको हम लोग बोलते हैं फ्लावर। आप एक चीज जानते होंगे कि फ्रूट आने के पहले फ्लावर आता है, ठीक है। जैसे आपने मैंगो का एग्जांपल ले लो, मैंगो के पहले उसका फ्लावर आता है, ठीक है। फ्लावर आया तो समझ जाना फ्रूट आएगा, एंड फ्रूट आया उसके अंदर बीज होगा और वो बीज की वजह से ही रिप्रोडक्शन आगे बढ़ता है। तो कहीं ना कहीं हम क्या बोल सकते हैं कि phanerogams are called as the flowering plants also. ये हमने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है दोस्तों, सेम चीज। Phanerogams are also called as the flowering plants. Phanerogams को हम लोग फ्लावरिंग प्लांट्स भी कहते हैं। क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों? देखो बहुत स्मूथली जा रहे हैं, कुछ हार्ड नहीं है। फैनेरोगैम्स को क्या कहते हैं? Seed producing plant and also called as the, also called as the flowering plants. ये हो गया फैनेरोगैम्स की बात, यानी कि इनके जो, अ, स्पेशल जो ऑर्गन्स होते हैं, स्पेशल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, फ्लावर की वजह से रिप्रोडक्शन होता है, ये आप जानते हो ना, उसमें ही होता है male reproductive gamete, male reproductive organ and female reproductive organ. ये हमने हिबिस्कस का एग्जांपल से पढ़ा था, आपको याद होगा, ninth standard, tenth standard, sexual reproduction याद करो प्लांट्स के अंदर कैसे होता था, याद है कि नहीं? एंथर, स्टिग्मा, ये सब चीज पढ़ के रखे हम लोग। डबल पॉलिनेशन क्या था, पॉलिनेशन क्या होता है, ये सभी चीज पढ़ा हुआ है tenth standard chapter number 3, life processes in living organism part 2। याद आ रहा है कि नहीं? नहीं पढ़ा है तो जाके देखो, हमारे वीडियोस पहले से ही प्रेजेंट है, हमने पूरा पढ़ाया हुआ है आपको। अगर नहीं आता है तो रिवीजन के तौर पे आप जाके पढ़ सकते हो, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन आपको याद आ रहा होगा कि phanerogams are also called as the flowering plants because इसके अंदर सीड्स भी प्रेजेंट होते हैं and also their reproductive organs are visible, वो दिखेंगे आपको क्योंकि फ्लावर दिख रहे हैं, करेक्ट है। तो ये हो गया फैनेरोगैम्स की बात। अब क्रिप्टोगैम्स की अगर मैं बात करूं तो क्रिप्टोगैम्स क्या होते हैं? They are the spore producing plant, यानी कि कहीं ना कहीं क्रिप्टोगैम्स के अंदर ना फ्लावर्स नहीं आते भैया। क्रिप्टोग्राम्स के अंदर आप देखोगे ऐसे टाइप के प्लांट जिसमें फ्लावर नहीं उग रहे हैं, तो समझ जाना कि वो क्या है, क्रिप्टोगैम्स है, ठीक है। और ये क्या होते हैं, स्पोर प्रोड्यूसिंग होते हैं, स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं। और हम लोग बोल सकते हैं कि स्पोर्स अगर प्रोड्यूस हो रहा है तो सीड प्रोड्यूस हो रहा होगा क्या? नहीं। तो अगर फ्लावर ही प्रोड्यूस नहीं हो रहा है तो सीड भी प्रोड्यूस नहीं होगा। तो obviously we can say it as the cryptogams are non flowering plants. Cryptogam non flowering होते हैं, ये फ्लावरिंग होता है, ये नॉन सीड प्रोड्यूसिंग होता है, ये सीड प्रोड्यूसिंग होता है, करेक्ट है। इसके जो पार्ट थे, सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो थे या फिर स्पेशल रिप्रोडक्टिव पार्ट बोलो, ये विजिबल थे, तो इसमें क्या होंगे, इनविजिबल होंगे। तो यहाँ पे बोला हुआ है देयर द रिप्रोडक्टिव जो गैमेट्स होते हैं ना, सेक्स ऑर्गन, वो कंसील्ड होते हैं। कंसील्ड मतलब हिडन होते हैं, छुपे हुए होते हैं, यानी हमें दिखाई नहीं देते, मतलब इनविजिबल होते हैं इन शॉर्ट। तो ये कुछ बेसिक डेफिनेशन है और एक तरीके से मैंने कंपेयर करके भी दिखा दिया। कभी-कभी एग्जाम में पूछता है कि differentiate between cryptogams and phanerogams, चार पॉइंट्स, चार मार्क्स, दो मार्क्स के लिए चार पॉइंट आप बना के लिख सकते हो। क्लियर है, समझ में आ गया ये बेसिक फंडा कि क्रिप्टोगैम क्या होता है, फेनेरोगैम क्या होता है। अब उसके अंदर जाएंगे डिटेल में थोड़ा। अब देखो क्रिप्टोगैम्स जो है वो दो हिस्सों में डिवाइड होता है। देखो क्रिप्टोगैम जो है वो दो हिस्सों में डिवाइड होता है। एक होता है दोस्तों नॉन वैस्कुलर प्लांट। क्या होता है? नॉन वैस्कुलर प्लांट, जिसमें वैस्कुलर टिश्यू एब्सेंट होगा। समझ में आ रहा है, इसमें वैस्कुलर टिश्यू एब्सेंट होगा, मतलब जाइलम, फ्लोएम, बहुत सारे और भी होते हैं ना टिश्यूज, वो इसमें प्रेजेंट नहीं होंगे। और एक होता है वैस्कुलर प्लांट, मतलब इसमें vascular bundles, vascular tissues present होंगे, करेक्ट है। अब ये जो नॉन वैस्कुलर प्लांट है ये तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, ठीक है ना, सॉरी दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक है आपका थैलोफाइटा और दूसरा है ब्रायोफाइटा। याद रखना क्रिप्टोगैम नॉन फ्लावरिंग था, इसके दो हिस्से हुए, non vascular and vascular. Non vascular के भी दो हिस्से हुए, थैलोफाइटा एंड ब्रायोफाइटा, ठीक है, ये हम लोग पढ़ेंगे डिटेल में। और वही जो क्रिप्टोगैम्स वैस्कुलर प्लांट में जो डिवाइड हो रहा है वो वैस्कुलर प्लांट का एग्जाम्पल है, कौन सा कैटेगरी, टेरिडोफाइटा। ये भी हमने पढ़ा हुआ है नाइन्थ में।
ठीक है, फिर से पढ़ेंगे, टेंशन मत लो। टेरिडोफाइटा ये हो गया किसकी बारी, क्रिप्टोगैम्स की बातें हो गई। अब है फैनोगैम्स। फैनोगैम्स फ्लावरिंग प्लांट है, सीड प्रोड्यूसिंग प्लांट है, तो उसमें क्या आ जाएंगे, ऑब्वियसली वैस्कुलर प्लांट्स आएंगे, मतलब इसमें भी vascular bundle, vascular tissues present रहेंगे। और इसके दो टाइप है, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स ये होते हैं। और वही अगर बात करूं एंजियोस्पर्म दो टाइप में डिवाइड हो जाता है, एक होता है डाइकोटिलेडॉन, मतलब एक सीड के अंदर दो कोटिलेडॉन अगर होते हैं तो उसको बोलते हैं डाइकोटिलेडॉन, और एक होता है दोस्तों मोनोकोटिलेडॉन, जिसके अंदर, जिसके सीड के अंदर सिर्फ एक मोनोकॉट प्रेजेंट होता है, एक ही कोटिलेडॉन प्रेजेंट है, उसको मोनोकॉट बोलते हैं, मोनोकोटिलेडॉन। तो ये सभी चीज है दोस्तों, ये हमें एक एक करके बारी बारी से हम लोग को इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है, लेक्चर बाय लेक्चर वीडियो में पढ़ना है। तो क्या आप लोग तैयार हो? देखो शुरुआत हो रही है चैप्टर की, मतलब शुरुआत तो हो चुकी है ना, पूरा अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेनेशन कर रहा हूं। अब इसके अंदर थोड़ा घुसेंगे तो सबसे पहले हम लोग पकड़ेंगे क्रिप्टोगैम। अब क्रिप्टोगैम क्या होता है, ऑलरेडी मैंने बता दिया कि क्रिप्टोगैम क्या है। It is spore producing plant, they do not produce seed, their flowers are not visible, their sexual reproductive gametes और we can say sexual reproductive, uh, जो, uh, organs होते हैं they are concealed, यानी कि ये हिडन होते हैं, कोई दिखाई नहीं देगा, फ्लावर भी प्रोड्यूस नहीं कर सकते, इसका मतलब ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स है। ये हो गया क्रिप्टोगैम्स की बात। लेकिन क्रिप्टोगैम्स जैसे मैंने बोला कि वो दो हिस्सों में डिवाइड है, एक है नॉन वैस्कुलर। अब हमको नॉन वैस्कुलर के अंदर जो तीन टाइप है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, सॉरी दो टाइप है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, वो हम लोग को पढ़ना है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग सबसे पहले क्रिप्टोगैम्स की शुरुआत कर रहे हैं और सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, हम लोग पढ़ने वाले हैं थैलोफाइटा। थैलोफाइटा क्या होता है पढ़ेंगे। अब ये थैलोफाइटा भी है ना, ये बेचारा अकेला नहीं है, थैलोफाइटा के अंदर भी बहुत सारे क्लासिफिकेशन है। लेकिन आज सिर्फ ज्यादा वीडियो बड़ा नहीं करूंगा। आज का पहला लेक्चर आप जानते हो मेरा पढ़ाने का तरीका, पहला वीडियो हमेशा मैं आराम से बनाता हूं, क्योंकि यार आप लोग को पहले समझना होगा कि ये चैप्टर है क्या, किस बारे में, वो आप समझ जाओगे तो फिर तो कंटिन्यूअस लेक्चर आ ही जाते हैं ना हमारे, टेंशन नहीं है आपको, ठीक है। तो यहां पे जो आपका थैलोफाइटा है इसकी शुरुआत करेंगे। तो थैलोफाइटा क्या होता है, तो थैलोफाइटा एक ऐसा टाइप का प्लांट है जो मोस्टली क्या होता है, एक्वेटिक होता है, यानी पानी में पाया जाता है। एक्वेटिक मतलब क्या होता है, पानी में पाया जाता है। साथ ही में कुछ ऐसे होते हैं जो ग्रो करते हैं दूसरे प्लांट के ऊपर, मोस्टली पानी के अंदर पाया जा रहा है आपको, ठीक है। लेकिन जो कुछ ऐसे भी होते हैं जो किसी और प्लांट के ऊपर आपको देखने मिल जाएंगे ग्रो करते हुए, और वो कैटेगरी को कहा जाता है एपीफाइट्स। क्या कहते हैं, एपीफाइट्स। तो अभी कभी भी आपको ये क्वेश्चन, ये वर्ड अगर दिख गया, फिल इन द ब्लैंक्स में दिख गया, फिर कहीं पे भी दिख गया, तो एपीफाइट्स का मतलब क्या होता है कि ऐसे टाइप के थैलोफाइटा जो दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करते हैं उसको एपीफाइट्स कहा जाता है, याद रहेगा, ठीक है। ऐसे टाइप के थैलोफाइटा जो दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करते हैं उसको बोलते हैं एपीफाइट्स, ये याद रखना। सेकंड थिंग कि ये मोस्टली क्या होता है, एल्गी होते हैं। आपने एल्गी ये वर्ड तो सुना होगा, बहुत यार कॉमन हो गया, सेकंड चैप्टर तो भर भर के हमने पढ़ा है एल्गी, और एल्गी के बाद फंगस पढ़ा है, और उसके दोनों का मिक्सचर को लाइकेंस पढ़ा है, ये सब चीज पढ़ के रखे हम लोग ने चैप्टर नंबर 2 में, करेक्ट है, आपको याद होगा बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है।
अब जितने भी टाइप के एल्गीज होते हैं ना, चाहे ब्लू ग्रीन हो गया, ग्रीन हो गया, रेड हो गया, ब्राउन हो गया, ये बहुत सारे टाइप के एल्गी होते हैं, ये हम लोग पढ़ेंगे आगे आगे जाके। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जितने भी एल्गीज होंगे that is nothing but the Thallophyta, ये थैलोफाइटा के कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अब और एक चीज कि ऐसे बहुत सारे थैलोफाइटास होते हैं, बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जो थैलोफाइटा के कैटेगरी के हैं, ये सिम्बायोटिकली ग्रो करते हैं। अब सिम्बायोटिकली मतलब इसके अंदर सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होगा। क्या होता है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था मैंने कि जैसे कि एग्जांपल के तौर पे एक है मेरा फंगस, एक है मेरा एल्गी, अब ये दोनों एक दूसरे से क्या कर ले, ज्वाइन कर ले, एक दूसरे से शादी कर ले समझ लो, तो क्या कहते हैं वो रिलेशनशिप को, क्या कहते हैं, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। एल्गी क्या करता है, एल्गी ग्रीन होने के कारण वो अपना खाना बनाने का काम करता है। फंगस क्या करता है, उसके पास शेल्टर होने के कारण वो शेल्टर प्रोवाइड करता है, घर प्रोवाइड करता है, तो दोनों मिलजुल के साथ में रहते हैं, करेक्ट है। जैसे एक मियाँ बीबी रहते हैं ना, हस्बैंड वाइफ, हस्बैंड कमा के लाता है, अपना घर वगैरह देता है, और फीमेल जो होती है वो खाना बनाती है और पति को खिलाती है। तो इसी प्रकार का रिलेशनशिप को क्या कहते हैं, सिम्बायोटिक। वो ह्यूमन बीइंग वाला नहीं है, ये प्लांट की मैं बात कर रहा हूं, तो उसको बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। तो बेसिकली जो ये थैलोफाइटास जो होते हैं ना, इसमें बहुत सारे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, मतलब प्लांट्स जो होते हैं, वो सिम्बायोटिकली ग्रो करते हैं, करेक्ट है। अब इसमें से जैसे मैंने बोला कि ये क्या होता है, एक्वेटिक होते हैं, पानी में ग्रो करते हैं। तो ये जो एक्वेटिक एल्गी जो होते हैं ना, ये या तो मराइन भी हो सकते हैं, यानी खारे पानी में, समंदर वाले ओशन वाले पानी में भी मिल सकते हैं आपको, या फिर ये फ्रेश वाटर में भी आपको मिल सकते हैं। यानी कि कुछ ऐसे होंगे जो पानी की गहराई में आपको मिलेंगे, एकदम समुद्र के खारे पानी में, या फिर कुछ ऐसे होंगे जो तालाब में, नदियों में आपको फ्रेश वाटर में देखने मिल जाएंगे। एंड कुछ ऐसे भी होते हैं इसमें से जो फ्री लिविंग होते हैं, मतलब ये किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहते भैया, ये अकेले रहेंगे, फ्री लिविंग रहते हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसे भी होते हैं फ्री लिविंग रहने वाले। अब इनकी जो बॉडी होती है, प्लांट बॉडी जो टाइप होती है इनकी, याद रखना थैलोफाइटा। तो थैलोफाइटा मतलब इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो थैलॉइड है। थैलॉइड का मतलब होता है खोखला, जैसे हम लोग हॉलो बोलते हैं ना, हॉलो, तो वैसे ही समझ लो कि इनकी जो प्लांट बॉडी जो टाइप है, थैलोफाइटा का मतलब है एकदम खोखले होते हैं। और साथ ही में खोखले का मतलब यह भी होता है कि इनकी बॉडी जो है ना, ये नॉर्मल प्लांट जैसी नहीं दिखती, क्योंकि एक नॉर्मल प्लांट अगर आप जब भी इमेजिन करते हो कोई प्लांट या फिर कोई पेड़ के बारे में, तो आपको पता है क्या होता है, उसका एक स्टेम होता है, उसके अंदर लीव्स होते हैं, उसके पास फ्रूट आता है, उसके पास नीचे रूट्स आएंगे, ठीक है ना, उसके बहुत सारे ब्रांचेस निकलते हैं, ठीक है ना। तो ये होता है एक नॉर्मल प्लांट, हमें हमेशा देखा है। लेकिन ये जो थैलोफाइटा है ना, इसकी बॉडी क्या है, थैलॉइड है, यानी कि खोखली है, प्लस साथ ही में अनडिफरेंशिएटेड है। क्यों अनडिफरेंशिएटेड है? क्योंकि इसमें जो रूट होगा, स्टेम होगा, लीव्स होगा, वो प्रॉपर तरीके से आते ही नहीं है। इसमें ना तो रूट आता है, ना तो स्टेम आता है, ना लीव्स आता है, मतलब ये डिफरेंशिएटेड नहीं है, प्रॉपर तरीके से डिवाइडेड नहीं है रूट, स्टेम एंड लीव्स में। इनके पास इनकी जो बॉडी होती है बहुत ज्यादा कंजर्वेटिव होती है, थैलॉइड होती है, ठीक है। बस इनके पास राइजॉइड्स होते हैं, राइजॉइड्स ये सब होते हैं, वो हम लोग आगे पढ़ोगे, वो ब्रायोफाइटा में भी आ जाएगा, ब्रायोफाइटा में राइजॉइड्स आ जाएगा आपको, यहाँ पे नहीं आता है। तो थैलोफाइटा में याद रखना कि इनकी बॉडी डिफरेंशिएट नहीं है। साथ ही में इनकी जो बॉडी होती है काफी छोटी होती है, स्मॉल होती है, यूनिसेलुलर अगर है, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर भी हो सकता है, लेकिन अगर यूनिसेलुलर है दोस्तों तो बहुत छोटी होती है, माइक्रोस्कोपिक होती है, मतलब उसको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप का सहारा लेना पड़ेगा, तो एकदम छोटी होती है, माइक्रोस्कोपिक होती है। और साथ ही में एग्जाम्पल है माइक्रोस्कोपिक का कॉलरा, ठीक है, ये आपने सुना होगा ये वर्ड, ठीक है। तो ये जो कॉलेरा जो होता है ना, ठीक है ना, क्लोरेला, क्लोर, क्लोरेला, इसको कैसे बोलोगे आप? क्लोरेला, क्लोरेला। तो ये जो क्लोरेला जो है ना दोस्तों, ये क्या होता है? यूनिसेल्युलर कैटेगरी का थैलोफाइटा है, जो कि बहुत ज्यादा छोटा होता है, माइक्रोस्कोपिक होता है, और ये नॉन मोटाइल होता है, मतलब ये अपनी जगह से हिल नहीं सकता, ये चल फिर नहीं सकता, ठीक है, नॉन मोटाइल होता है, लोकोमोशन नहीं होता है। लेकिन अगर मैं बात करूं, एक और एग्जांपल है क्लैमिडोमोनस, क्या बोलते हैं इसको? क्लैमिडोमोनस। तो क्लैमिडोमोनस एक और टाइप का थैलोफाइटा है, यानी एक तरीके से एल्गी है, समझ लो कि थैलोफाइटा का टाइप है, लेकिन ये छोटा होने के बावजूद ये चल पाता है, मोटाइल हो सकता है, यानी लोकोमोट कर पाता है, एक, एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। साथ ही में ये तो बात किया मैंने यूनिसेलुलर के कैटेगरी का, लेकिन जैसे मैंने बोला कि ये जो थैलोफाइटा होते हैं ना, इसमें से बहुत सारे छोटे होते हैं, यूनिसेलुलर तो होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो मल्टी सेल्यूलर होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? मल्टी सेल्यूलर। अब बहुत सारे सेल्स है, यानी इनका साइज थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, मल्टी सेल्यूलर है तो यूनिसेलुलर वाले से ये क्या होंगे, थोड़े से बड़े होंगे, तो ये मल्टी सेल्यूलर होंगे। और अगर ये अनब्रांच है, फिलामेंटस होंगे, अनब्रांच है मतलब इनके ब्रांचेस नहीं है और फिलामेंट्स जैसे फैले होंगे, तो उसका एग्जांपल याद रखना स्पाइरोगायरा। ये आपको पता ही है स्पाइरोगायरा, आपने स्ट्रक्चर भी देखा होगा, इस प्रकार का कुछ स्ट्रक्चर था उसका, ठीक है ना, ऐसा, आ, ऐसा, ऐसा कुछ तो स्ट्रक्चर आपने देखा होगा, ठीक है ना, ऐसा यहाँ पे डॉट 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 ऐसा, ऐसा आपने देखा होगा, दैट इज नथिंग बट स्पाइरोगायरा। ऐसा फिलामेंटस बॉडी होती है, इसके ब्रांच होती है लेकिन फिलामेंटस बॉडी है, तो एग्जांपल स्पाइरोगायरा याद रखना। लेकिन अगर ब्रांच्ड आपको पढ़ना है, जैसे अनब्रांच तो हो गया स्पाइरोगायरा, लेकिन ब्रांच का एग्जांपल याद रखना है तो चारा याद रखना, ये भी आपने बहुत पहले पढ़ा होगा। तो Chara is nothing but a type of Thallophyta जो कि ब्रांच कैटेगरी का है, लेकिन ये मल्टी सेलुलर थैलोफाइटा के कैटेगरी में आ जाता है। क्लियर है, समझ में आ गया। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पे और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीजें। अब देखो थैलोफाइटा की अगर मैं बात करूं, थैलोफाइटा में एक एग्जाम्पल है, थैलोफाइटा में एक, एक टाइप का एल्गी है जो कि सबसे लंबा लार्जेस्ट एल्गी माना जाता है। क्या है लार्जेस्ट एल्गी की कहानी? तो एक बिगेस्ट एल्गी है, लार्जेस्ट एल्गी है, जिसका नाम है दोस्तों सार्गसम। याद रखना नाम, इसका नाम क्या है? सार्गसम, जिसको एकदम ह्यूज एल्गी कहा जाता है। अब ह्यूज मतलब क्या, बहुत बड़ा पहाड़ जैसा नहीं, ह्यूज एल्गी का मतलब यह है कि बहुत लंबा। एल्गी मतलब क्या होता है, काई होती है, जैसे कि आपको पता है बारिश में आ जाती है, जिसके पैर पे रख के हम लोग फिसल जाते हैं, ठीक है ना, वो काई होती है। तो अब ये एक टाइप का काई है, सार्गसम नाम का एक ह्यूज एल्गी है जो कि लगभग 60 मीटर लंबा है दोस्तों। 60 मीटर मतलब कितना हो गया, बहुत ज्यादा हो गया, एक मीटर मतलब इतना होता है, तो 60 मीटर मतलब समझ जाओ एक बिल्डिंग के बराबर होगा। लेकिन ये ऐसा होता नहीं है, ये ऐसा होता है क्योंकि ये पसरता है, ये खड़ा नहीं होता प्लांट जैसा, ट्री जैसा लंबा, ठीक है ना, कोई मैंगो का ट्री नहीं है खड़ा हो गया, ये पसरता है, ठीक है, एल्गी। तो ये 60 मीटर लंबा है और ये एक तरीके का सी वीड है। सी वीड मतलब क्या होता है, जंगली जो वीड होते हैं ना, जैसे खेतों में वीड उग जाते हैं, वैसे वो सी समुंदर के अंदर जो जमीन होती है, जो गहराई होती है समुद्र की, उसमें वो पसरा रहता है। 60 मीटर का सबसे ह्यूज वीड को कहा जाता है सार्गेसम, पाया जाता है मराइन वाटर में खास करके, ये आपको याद रखना है। अब ये जो एल्गी होते हैं, ये जो थैलोफाइटा की मैं बात कर रहा हूं, ये जो एल्गी है ना, ये एल्गी का जो सेल वॉल है ना, इसके अंदर या तो सेल्यूलोज पाया जाता है जो कि एक तरीके का पॉलीसेकेराइड बोलते हैं ना हम लोग, तो एक तरीके का पॉलीसेकेराइड मटेरियल सेल्यूलोज या फिर ग्लूकोज पाया जाता है या फिर प्रोटीन पाया जाएगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि इसके अंदर सेल्यूलोज ग्लूकोज के अलावा प्रोटीन, ये दोनों कॉम्बिनेशन में प्रेजेंट होता है, that is the combination of both, that is polysaccharides, that is एक टाइप का कार्बोहाइड्रेट है and as well as the protein also. तो ये दोनों के मिलके एल्गी का सेल वॉल बनता है। अब ये जो एल्गी है कहीं ना कहीं इसमें एक स्टोर्ड प्रोडक्ट होगा, जैसे कि हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर, एनिमल्स के अंदर स्टोर्ड फूड क्या होता है, फैट होता है, हमारे, हमारे चर्बी जम जाती है, जैसे पेट में चर्बी आ गई ना, वैसे तो हमारे ह्यूमन बीइंग में या फिर एनिमल्स में फैट जमा होता है। वैसे ये जो एल्गी है ना, ये तो थैलोफाइटा कैटेगरी के जो प्लांट्स है, इसमें क्या होता है, जो स्टोर्ड फूड होता है ना वो स्टार्च के फॉर्म में होता है। और हमेशा याद रखना प्लांट्स में मेनली स्टार्च ही होता है, मेनली प्लांट्स में ना जो स्टोर्ड फूड होता है वो it is in the form of starch always, ठीक है, ये याद रखना। रिप्रोडक्शन कैसे होगा, रिप्रोडक्शन की अगर मैं बात करूं तो इसमें होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दैट इज आप, अ, जो गैमेट्स होते हैं उसके थ्रू हो सकता है, और या तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन से होता है। तो मोस्टली असेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होता है, लेकिन असेक्सुअल की मैं बात करूं तो किसमें होता है, वेजिटेटिव प्रोपगेशन, आपने नाम सुना होगा, ठीक है, तो वेजिटेटिव प्रोपगेशन, ठीक है, तो वेजिटेटिव प्रोपगेशन के थ्रू होता है इसमें असेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन। और अगर मैं बात करूं ये जो, अ, थैलोफाइटा जो कैटेगरी का प्लांट्स है, जैसे मैंने बोला ये क्या है, एल्गीज है। तो एल्गीज क्या होता है ना, इसके अंदर ना पिगमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं, जैसे प्लांट्स होता है उसके अंदर बहुत सारे कलर पिगमेंट्स होते हैं, इसके लिए रंग बिरंगे कलर के प्लांट्स भी होते हैं। तो एल्गी के अंदर भी क्या होते हैं, बहुत सारे पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। तो based on that pigments, pigments के प्रेजेंस के होने की वजह से, अब पिगमेंट कौन कौन से देखो, पिगमेंट है क्लोरोफिल, ज़ैंथोफिल एंड फाइकोबिलिन, ये तीन टाइप के क्या होते हैं, पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। और इन्हीं के आधार पे जो एल्गी है, ये जो थैलोफाइटा कैटेगरी का जो एल्गी है ना, ये क्लासिफाई किया जाता है। और बेसिकली कौन से कैटेगरी से, क्या क्लासिफिकेशन है थैलोफाइटा का, ये हम लोग देखेंगे, लेकिन इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो पहले समझ लो कि जो थैलोफाइटा इतना लंबा चौड़ा हमने पढ़ा, इसके बहुत सारे फीचर्स हमने पढ़े, कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े, अब इसके कौन से तीन प्रकार है। तो Thallophyta is also divided into three parts, that is nothing but first one is Chlorophyceae, Chlorophyceae, और इसको कहते हैं ग्रीन एल्गी। तो इसका मतलब इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा, क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा, ग्रीन एल्गी है, ठीक है। दूसरा जो है वो है फाइफाइसी, क्या है, फाइफाइसी, जो कि है ब्राउन एल्गी, ठीक है, तो ब्राउन एल्गी है, ये ब्राउन कलर का होगा। एंड तीसरा है रोडोफाइसी, रोडोफाइसी जो कि एक रेड कलर का एल्गी है, रेड एल्गी मतलब रेड कलर का पिगमेंट इसके अंदर प्रेजेंट होगा। तो ये तीन टाइप के थैलोफाइटा जो है, यानी कि एल्गी जो है, इसको हम लोग डिटेल में स्टडी कर रहा है। Green algae, brown algae, red algae के बारे में डिटेल में जानना है, लेकिन इसको हम लोग जानेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो आज का लेक्चर इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं। Thank you so much guys for watching this video. उम्मीद करता हूं कि आपको काफी ज्यादा मजा आया होगा आज का लेक्चर पढ़ के, क्योंकि आज बेसिक तरीके से एक चैप्टर की शुरुआत की बहुत मजेदार, और उम्मीद करता हूं कि आप जैसे जैसे आगे बढ़ोगे इस चैप्टर के अंदर, लेक्चर बाय लेक्चर आएगा, लेक्चर 2 आएगा, 3 आएगा, आप लोग बहुत ज्यादा मजेदार तरीके से पढ़ाई करते रहोगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। ये चैप्टर, ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.